विश्वास वो शक्ति है जिससे उजड़ी हुई दुनिया में प्रकाश लाया जा सकता है। क्लास को स्टार्ट करूंगा और बोलूंगा चैनल के ऊपर जो भी नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन के बेल को दबा दीजिएगा ताकि हर एक क्लास का ना अपडेट आप सभी को मिलता रहे आपके फोन पर। और इस क्लास का संपूर्ण पीडीएफ जो है आप सभी को टेलीग्राम के ऊपर मिल जाएगा। टेलीग्राम का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। और एक बात मैं बोलूंगा, आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे होगे, एसएससी का, बैंक का या फिर रेलवे का, किसी भी एग्जाम का मॉक टेस्ट जो है, हर एग्जाम का कम से कम 20-25 मॉक टेस्ट आप एग्जाम देने से पहले देकर जाना, ताकि आप जज कर पाओ कि आप तैयार कितने हो एग्जाम से पहले। तो आप किसी भी एग्जाम का जो मॉक टेस्ट है हमारे एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद आप उस एप्लीकेशन के ऊपर हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही दे सकते हैं। और वहां से अगर तीन सौ उनचास वाला पैकेज अगर बाई करते हैं तो एक साल के वैलिडिटी के साथ, यानी एक साल तक आपको हर एक एग्जाम का टेस्ट जो है वो दिया जाएगा। और आज कवर करेंगे हम सभी 28 मार्च के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर, कुछ इंपॉर्टेंट तथ्य के साथ। तो देखते हैं आज का पहला प्रश्न हमारे सामने क्या निकल कर आ रहा है। और पहला प्रश्न है, दिव्य कला शक्ति किस शहर में National Institute for Empowerment of Person of Multiple Disability द्वारा आयोजित किया गया है, ये आपको बताना है। और ये कहां पर किया गया है इसका आयोजन, तो यह किया गया है आपका चेन्नई में, ऑप्शन नंबर बी सी, जो तमिलनाडु का राजधानी है। यानी एग्जाम में अगर आपसे बस इतना पूछ देना कि दिव्य कला शक्ति का जो आयोजन है वो कहां पर किया गया है, तो आपका आंसर क्या होगा, आप बोलेंगे भैया आंसर होगा चेन्नई। और अगर बात करें चेन्नई राजधानी किसका है, तो आप सभी को पता है तमिलनाडु का राजधानी है। तमिलनाडु के सीएम कौन है, तो आप सभी बोलेंगे इडापड्डी के पलानीस्वामी, राज्यपाल बनवारी लाल पुरोहित। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, किस संस्थान ने लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में भारत का पहला जीवित पाक कला संग्रहालय जो है वो स्थापित करने के लिए प्रवेश किया है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला। Which institutes has entered the Limca Book of Record for establishing India first living culinary arts museum? और ये कौन कर रहा है, तो ये कर रहा है आपका Welcome Group Graduate School of Hotel Management, option number आपका डी। इस क्वेश्चन को आप थोड़ा अच्छे से देखना क्योंकि फर्स्ट टाइम हो रहा है, और मैं हमेशा बोलता हूं जो चीज भी फर्स्ट टाइम हो रहा है तो वो क्वेश्चन अपने आप में जो है वो काफी इंपॉर्टेंट बन जाता है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, संगीत में यानी म्यूजिक में सबसे अधिक खोजे जाने वाली महिला कौन है गूगल के ऊपर 2020 में? यानी 2020 में म्यूजिक के मामले में, संगीत के मामले में सबसे ज्यादा किस ओमेन को, किस महिला को जो है वो सर्च किया गया है ऑनलाइन, ये आपको बताना है। और उनका नाम क्या है? टेलर स्विफ्ट, ऑप्शन नंबर आपका सी। और साथ साथ एक एक चीज मैं और बता दूं आप सभी को, अगर बोल दे आ, खेल के मामले में, स्पोर्ट्स के मामले में सबसे ज्यादा खोजे जाने वाली महिला कौन है, तो आप क्या बोलेंगे? सेरेना विलियम्स। आप सभी को पता है ना ये क्या खेलती है, तो आप सभी बोलेंगे भैया ये टेनिस खेलती है, ऑप्शन ठीक है, ये आप याद रखना। स्पोर्ट्स के मामले में ये और संगीत के मामले में आपका टेलर स्विफ्ट। अगला प्रश्न हमारे सामने है, वो कौन सा राज्य है जो खेल बुनियादी ढांचे को विकास के लिए 450 करोड़ रुपए का निवेश करेगा अपने राज्य में? यानी कौन सा राज्य है जो खेल के स्पोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर बनाने के लिए अपने राज्य में जो है वो 450 करोड़ रुपए का निवेश करने जा रहा है? तो वो है आपका मेघालय, ऑप्शन नंबर आपका सी। और मेघालय के सीएम कौन है? तो आप बोलेंगे कॉनराड कॉन्कल संगमा। और कैपिटल तो वो तो सभी को पता है शिलोंग। और राज्यपाल कौन है? तो वो है आपका तथागता रॉय। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, चैत्र माह के पहले दिन फूल देवी महोत्सव किस राज्य में मनाया जाता है, ये आपको बताना है। और अगर आप हाल फिलहाल में एसएससी के एग्जाम दिए हैं, सीजीएल या फिर सीएचएसएल के स्टार्टिंग के 3 डे, तो आपने देखा होगा फेस्टिवल से तो क्वेश्चन जो है वो भर भर कर आ रहा है। तो कम से कम जो भी क्वेश्चन करंट अफेयर में मैं कवर करवाता हूं त्योहार को लेकर, वो आप थोड़ा सा अच्छे से नोटिस कर कर देखिएगा। यहां पर क्या बोल रहा है, चैत्र माह के पहले दिन फूल देवी महोत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? और यह मनाया जाता है आपका उत्तराखंड में, ऑप्शन नंबर आपका बी। और उत्तराखंड के सीएम कौन है? त्रिवेंद्र सिंह रावत, कैपिटल देहरादून। अगर बात करें वहां के राज्यपाल के बारे में, गवर्नर के बारे में, तो आप बोलेंगे बेबी रानी मौर्य है। अगला प्रश्न हमारे सामने, उत्कृष्ट महिला पुरस्कार के लिए चमेली देवी जैन पुरस्कार किसने जीता है? और ये एक ऐसा पुरस्कार है, ये एक ऐसा अवार्ड है जो जर्नलिस्ट के क्षेत्र में हालांकि दिया जाता है, और ये एक ऐसा अवार्ड है जो एग्जाम में इसके ऊपर क्वेश्चन काफी बार बना है, तो इस क्वेश्चन को भी थोड़ा आप फोकस के साथ देखना। उत्कृष्ट महिला पुरस्कार के लिए चमेली देवी जैन पुरस्कार किसने जीता है? और ये अवार्ड जीता है आपका रोहिणी मोहन, ऑप्शन नंबर आपका सी। ठीक है, क्लियर।
अगला प्रश्न हमारे सामने, किस संस्थान ने औद्योगिक प्रक्रिया ताप के लिए लागत प्रभावी सौर प्रौद्योगिकी विकसित की है? और यह किया गया है आपका आरसी के द्वारा, ऑप्शन नंबर आपका डी। पहले आप आरसी का फुल फॉर्म क्या है ये भी आप सुन लो, International Advance Research Centre for Powder Metallurgy Metallurgy and New Material. ये आप याद रखना, आरसी का पूरा का पूरा फुल फॉर्म है। अब आप बोलेंगे ए आर सी आई का फुल फॉर्म, इसका पूरा नाम दिया गया है, आप ये चीज नोटिस करना। अगला प्रश्न हमारे सामने है कि कौन सा संस्था है भारत का जिसे गैस ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म का पहला सदस्य बनाया गया है, जिसे इंडिया गैस एक्सचेंज भी जो है वो कहा जाता है। अब पहला सदस्य बनाया गया है किसका? गैस ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म का पहला, फर्स्ट। और मैं हमेशा बोलता हूं जो चीज जो चीज भी फर्स्ट हो रहा है that means वो क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, महत्व है अपने अपने आप में। तो याद रखना कौन सा है, तो Manikaran power limited, option number आपका डी। मणिकरण पावर लिमिटेड भारत का गैस ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म का पहला सदस्य बन गया है, जिसे हम इंडिया गैस एक्सचेंज के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने, भारत का पहला फ्लाइंग कार कारखाना किस राज्य में बनने वाला है? India first flying car factory is all set set to come up in which state? और वो है आपका गुजरात, ऑप्शन नंबर आपका सी। और गुजरात के सीएम के बारे में तो सभी को पता है, विजय रूपानी। और राज्यपाल कौन है? आचार्य देवव्रत। और कैपिटल तो आप बोलेंगे गांधीनगर। क्लियर ना? अगला प्रश्न हमारे सामने है, एक पुस्तक है, एक किताब है, उस किताब का नाम क्या है? An extraordinary life written by. ये किताब किसके द्वारा, किताब का नाम क्या है पहले वो देख लो आप। किताब का नाम है एन एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लाइफ, ठीक है, ये पुस्तक का नाम है। ये पुस्तक किसके द्वारा लिखा गया है, इसके ऑथर कौन है? तो इसके ऑथर है आपके सदगुरु पाटिल, ठीक है। और कौन लिखा है इस किताब को? तो और लिखा है आपका माया भूषण नावेंकर। इन दोनों ने मिलकर यह किताब को लिखा है, जिस किताब का नाम है एन एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लाइफ। यह किताब जो है वो किस व्यक्तित्व के जीवन के ऊपर लिखा गया है? और यह लिखा गया है मनोहर पारिकर के द्वारा। आप सभी को पता होगा ये कौन है। गोवा के पूर्व प्रमोद सावंत से पहले गोवा के मुख्यमंत्री रह चुके हैं। इनका हाल फिलहाल में कुछ दिन पहले निधन हो गया था। और आप सभी को पता है डिफेंस मिनिस्टर भी रह चुके हैं, पता है ना, रक्षा मंत्रालय भी इनके पास ही था। अगला प्रश्न हमारे सामने है सुरक्षा, सड़क सुरक्षा रिपोर्टिंग के लिए आ, सड़क सुरक्षा रिपोर्टिंग के लिए योगदान के लिए सेंटर फॉर मीडिया स्टडीज द्वारा किसे सम्मानित किया गया है? सड़क सुरक्षा रिपोर्टिंग के लिए योगदान के लिए सेंटर फॉर मीडिया स्टडीज द्वारा किसे सम्मानित किया गया है और जिसे सम्मानित किया गया है उनका नाम क्या है? प्राची सावले, ऑप्शन नंबर सी। और इनके साथ साथ जागरण जोश का जो एक और एडिटर और एक और जर्नलिज्म है जिनका नाम है प्रदीप द्विवेदी, इनको भी सम्मानित किया गया प्राची साल्वे के साथ साथ, यानी इन दोनों को जो है वो ऑनर किया गया है, सम्मानित किया गया है। तो प्राची साल्वे के साथ साथ प्रदीप द्विवेदी का भी नाम आप सभी को याद रखना है, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है फ्लिपकार्ट ऑनलाइन। अभी तो फ्लिपकार्ट और अमेजन का जितना भी online shopping e commerce website है वो सारा डाउन है, क्योंकि आप सभी को पता है लॉकडाउन चल रहा है भारत में और पंद्रह चौदह अप्रैल तक I think जो है वो लॉकडाउन रहेगा। और मे बी अगर बहुत शौक नहीं होंगे अगर ये लॉकडाउन और बढ़ता है कोविड नाइनटीन कोरोना वायरस के वजह से तो, ठीक है। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, फ्लिपकार्ट ने त्वरित बीमा योजना बीमा बीमा जीवन बीमा पॉलिसी को बेचने के लिए किस बीमा कंपनी के साथ जो है वो डील किया है? Flipkart has partnered with which insurance company to sell quick access life insurance policy, और ये डील साइन किया गया है आपका option number D Aegon life insurance company के साथ। अगला प्रश्न हमारे सामने, और आज का आपका पहला क्वेश्चन ना एक अलग टाइप से निकल कर आ रहा है, ध्यान से सुनना। आपका पहला क्वेश्चन आज का यह है, आप सभी को कमेंट कर कर यह बताना है ना कि वर्ल्ड किडनी डे हम कब मनाते हैं, पहला बात। दूसरा बात यह बताना है 2020 का विषय क्या है वर्ल्ड किडनी डे के लिए। आपको क्वेश्चन जो है वो कट टू कट क्लियर हो गया होगा कि वर्ल्ड किडनी डे मनाते कब है और वर्ल्ड किडनी डे का विषय थीम क्या है 2020 का। तो ये रहा आपका आज का क्वेश्चन, सभी को कमेंट का कमेंट बॉक्स में आंसर इसका देना है। अब अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, किस कंपनी ने कच्ची तेल की बिक्री और खरीद के लिए जो है आपका नुमालीगढ़ रिफाइनरी के साथ एक कच्चे बिक्री समझौते पर जो है वो डील साइन किया है। अच्छा, पहला बार पहला बात तो आपके दिमाग में यह आ रहा होगा भैया ये ये जो नुमालीगढ़ रिफाइनरी जो है ना ये कहां पर है, किस राज्य में? तो ये पड़ता है आपका आसाम में, ठीक है। तो ये क्लियर हो गया होगा, एग्जाम में बहुत बार आप सभी से पूछ देगा तो आप क्या बोलोगे ये कहां पर है, तो ये आपका स्थित है आसाम में। किस कंपनी ने, Which company ने किस कच्चे तेल की बिक्री और खरीद के लिए नुमालीगढ़ रिफाइनरी के साथ कच्चे तेल की बिक्री पर जो है वो एक डील साइन किया गया है? तो ये साइन किया गया है आपका ऑयल इंडिया के द्वारा, ऑप्शन नंबर आपका सी। ठीक है, तो ये थे आपके इंपॉर्टेंट करंट अफेयर कब का, 28 मार्च का। इसका पूरा पीडीएफ आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से आप सभी जो है वो डाउनलोड कर लेना, या फिर अगर टेलीग्राम से जुड़े हैं तो वहां पर तो लिंक मैं डेली शेयर कर देता हूं, तो वहां से भी आप सभी डाउनलोड कर सकते हैं। सो मेरे जितने भी भाई बहन हैं सभी को बहुत बहुत गुड मॉर्निंग। अपना ख्याल रखना और अपने साथ साथ अपने मम्मी पापा का भी ख्याल रखना, ठीक है ना। चलिए।